Welcome to our YouTube channel first rank NCERT classes. आज के इस video में हम प्रश्नावली 2.5 का क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन है गुणन खंडन कीजिए। ठीक है, हमें यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है और बोला गया है कि इस क्वेश्चन के हमें गुणनखंड निकालना है और वो हम कैसे निकालेंगे, हम सर्वसमिका की मदद से निकालेंगे। तो सर्वसमिका लिख लेते हैं, x धन y धन z पूरे का वर्ग बराबर x का वर्ग धन y का वर्ग धन z का वर्ग धन दो एक्स वाई धन दो वाई जेड धन दो जेड एक्स। अब हम इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसको सर्वसमिका के इस रूप का बना लेंगे। ठीक है, तो वो ऑटोमेटिक फिर हम इस रूप का उसको करके गुणनखंड निकाल सकते हैं। अब देखिए, इस रूप का बनाने के लिए हमें यहाँ x का वर्ग करना होगा। x का वर्ग तो ऑलरेडी दिया हुआ है, लेकिन x के साथ जो गुणांक है ना उसका भी हमें वर्ग करना होगा। ठीक है, तो हम चार एक्स वर्ग को क्या लिख सकते हैं, दो एक्स पूरे का वर्ग धन नौ वाई वर्ग को क्या लिखा जा सकता है, तीन वाई पूरे का वर्ग, है ना, ये इस रूप का हो गया। अब देखिए, धन सोलह जेड वर्ग को क्या लिख सकते हैं, चार जेड पूरे का वर्ग। लेकिन यहाँ पर हमें एक चीज़ ध्यान देना है और वो ये कि जहाँ जहाँ जेड की टर्म आ रही है या जेड वाला पद आ रहा है वहाँ वहाँ ऋण चिन्ह आ रहा है। तो हमें दिमाग ये लगाना है कि जहाँ पर ऋण चिन्ह है कहीं ना कहीं वो पद क्या होगा, ऋणात्मक होगा। ठीक है, अब देख सकते हैं आप लोग, यहाँ जेड है, यहाँ जेड है, तो क्या आ रहा है, ऋण आ जा रहा है। तो इसको क्या लिखेंगे हम अब, ऋण चार जेड पूरे का वर्ग। अब यहाँ से सवाल बहुत इजी हो जाता है। ये हमें x की वैल्यू मिल गई, ये y की वैल्यू मिल गई और ये z की वैल्यू या मान मिल गया। अब हम आगे जो क्वेश्चन है उसमें इन मानों को रखते जाएंगे। तो ये हो गया धन दो, x का मान क्या है दो एक्स, y का मान क्या है तीन वाई, धन दो, y का मान है तीन वाई, z का मान है ऋण के चार जेड, धन दो, z का मान है ऋण के चार जेड और x का मान क्या है दो एक्स। इतना करने के बाद अब हमको इस क्वेश्चन को इस रूप का बनाना है जहां पर हमें x, y और z के मानों की जरूरत पड़ेगी, तो हम इसको बहुत ही आसानी से कर सकते हैं।
तो यहाँ देखिए x का मान क्या है, दो एक्स <clears throat> धन यहाँ तीन वाई धन चार जेड और इस पूरे का वर्ग। अब इसको हल करेंगे तो क्या होगा, दो एक्स धन तीन वाई ऋण चार जेड पूरे का वर्ग। अब यहाँ पर ये इस पूरे गुणनखंड का वर्ग है तो हम इसको क्या कर सकते हैं, दो बार लिख सकते हैं। तो ये होगा दो एक्स धन के तीन वाई ऋण चार जेड और ये दो एक्स धन के तीन वाई ऋण चार जेड और यही क्या होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसे भी सॉल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन भी पहले ही क्वेश्चन की तरह दिख रहा है, तो इस पे भी वही सर्वसमिका लगेगी। क्या थी सर्वसमिका? X धन y धन z पूरे का वर्ग बराबर x का वर्ग धन y का वर्ग धन z का वर्ग धन दो एक्स वाई धन दो वाई जेड धन दो जेड एक्स। सबसे पहले हम सवाल को इस रूप का बना लेंगे, उसके बाद उसे आगे सॉल्व करेंगे तो ये इस रूप में हमारे गुणनखंड निकल कर आ जाएंगे। ठीक है, अब देखिए आगे सॉल्व करते हैं। इस रूप का बनाने के लिए यहाँ पर हमें x का वर्ग चाहिए होगा, तो x का वर्ग तो है ही यहाँ पर। अब x वर्ग के साथ जो गुणांक है उसका भी हमें वर्ग करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, दो, दो को हम क्या लिख सकते हैं, वर्गमूल दो गुणा वर्गमूल दो, मतलब ये क्या हो जाएगा, वर्गमूल दो का वर्ग, और इसका मतलब भी क्या होता है, दो। तो यहाँ लिख देंगे वर्गमूल दो एक्स पूरे का वर्ग धन y का वर्ग। अब देखिए यहाँ पर x है तो ये पद क्या है, ऋणात्मक, यहाँ x है तो ये पद क्या है, ऋणात्मक। तो कहीं ना कहीं यहाँ x वाला पद क्या होगा, ऋणात्मक, तो यहाँ पर सामने क्या लगा देंगे हम, ऋण। ठीक है, आपको इसी तरीके से चेक करना है कि इन तीनों में से कौन सा पद है जो ऋणात्मक है। ठीक है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ x है, यहाँ पर भी x है तो ये ऋण है, यहाँ पर भी ऋण है, और yz वाला पद क्या है, धनात्मक है। इस तरीके से आप बहुत इजीली पहचान पाएंगे। अब आठ जेड वर्ग को क्या लिखा जा सकता है, दो वर्गमूल दो और ये z पूरे का वर्ग, क्योंकि दो वर्गमूल दो का वर्ग जब हम करेंगे तो कितना आएगा, आठ। अब यहाँ तक तो बहुत इजी है, अगर इतना सवाल हो गया समझ लीजिए आपका आगे का भी सवाल हो गया। अब हमें ये x, y और z की वैल्यू मालूम चल गई। अब जहाँ जहाँ y, z और x है वहाँ वहाँ हम इन मानों को रख देंगे। तो ये होगा धन दो, x की जगह क्या रखना होगा हमें, ऋण दो एक्स, वाई की जगह क्या रखना है, वाई, क्योंकि वाई का मान क्या आ रहा है, वाई ही आ रहा है, धन दो, वाई की जगह तो वाई ही रखना है, जेड की जगह हमें रखना है दो वर्गमूल दो और जेड। अब इस पद को हम यहाँ लिख लेते हैं, तो ये दो जेड की जगह दो वर्गमूल दो और ये जेड और क्या है एक्स, तो एक्स का मान क्या है ऋण दो एक्स। ठीक है, अब ये इस रूप में हमने इसको लिख लिया। अब इस रूप में लिखना है तो क्या करना पड़ेगा, एक्स धन वाई धन जेड पूरे का वर्ग। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, ऋण दो एक्स धन वाई धन दो वर्गमूल दो और ये जेड और ये क्या हो जाएगा पूरे का वर्ग। अब यहाँ पर ये इस गुणनखंड का वर्ग है, तो इस गुणनखंड को हम कितनी बार लिख सकते हैं, दो बार लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा वर्गमूल दो एक्स धन के वाई धन दो वर्गमूल दो जेड एक कोष्टक में और दूसरे कोष्टक में भी सेम यही होगा। तो ये होगा वर्गमूल दो एक्स धन के वाई धन दो वर्गमूल दो और ये जेड, और यही क्या होगा आंसर। तो इन क्वेश्चंस को करना बहुत ही इजी है, लेकिन कब, जब आपको सर्वसमिका आती हो। और सर्वसमिका आपको कैसे आएगी, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने से आएगी। यदि आपको ये मेरी video पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकॉन होता है उसे भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली इसी तरह की मेरी वीडियोस आप तक इजीली पहुंचती रहे। Thank you.